आज कार्बोहईडेट में डाइस सेकराइड़्ष का एक और इंपोर्टन्ट टॉपिक है माल टोज देखते हैं क्या होता है माल टोज दा मेजर प्रोड़क्ट आफ हाइडोलिसिस आफ स्टार्ज जब आप स्टार्ज का हाइडोलिसिस करेंगे तो क्या बनेगा माल टोज बनता है इट इस परजेंट इन जर्मिनेशन सीड इस्पेशली सीरेल से सीड एटी सी और यह पाया जाता है या उपस्थित होता है जो जर्मिनेट सीड होते हैं और अनाज होते हैं इसमें It isReducing Sugar और यहाँ क्या होता है Reducing Sugar होता है It's positive test with failing solution and tollern reagent और यहाँ positive test देता है failing solution and tollern reagent के साथ अगर stars की reaction M-I-lash की उपस्थेती में कराएं तो C12-22-O11 11 बनेगा अतलब माल टोज बनता है और इसका हाइडोलिक्षिस करेंगे तो गुलुकोज और गुलुकोज ही बनता है ये हो गया मतलब माल टोज के हाइडोलिक्षिस पर गुलुकोज की दो मालिक्यूल बनते हैं इट आलसो रियक्ट बिद फैनिल हाइडाजीन फार्म्स माल्टोसा जोन यह फैनिल हाइडाजीन के साथ रियक्ट करेगा और माल्टोसा जोन बनाता है अब कुछ पॉइंट आपको किलियर हुए यह जर्मिनेट सेड में पाया जाता है या रेडिंग रेडियूसिंग शूगर होता है फैलिंग और टॉलन रियेजिंट के साथ पॉजिटिव टेस्ट देता है स्टार्च एमाइलेज के उपस्थिती में रियक्शन करेगा माल्टोस बनाएगा माल्टोस के हाइडियूसिस पे गुलुकोज के दो मालिकियूल बनते है और फैनिल हाइड़ाजीन से रियक्शन करेगा तो माल्टोस बनता है यह चार-पाँच पॉइंट आपको याद होने चाहिए फिर प्रजेंस आफ एट ओएच गुरूप आन ट्रीटमेंट विद एसितिक आन हाइड़ाइड तो गिब आक्टाइस्टल डेरिवेटिप्स विच इंडिकेट परजेंस आफ एट ओएच गुरूप इस फैक्ट आलसो इंडिकेट देट चीफोर आफ फन गुलुकोज बनेट विद चीवन आफ अदर गुलुकोज डेरिवेटिप्स बनते हैं इससे किलियर होता है कि इसमें एक टो एच गुरूप उपस्थित है और एक की जाओर कि इसमें एक गुलुकोज का सीफोर जुड़ेगा और दूसरे गुलुकोज का सीवन कि सीफोर और सीवन की भीज बॉंड बनेगा कैसे बनेगा इसको हम देखते हैं अगर फिसर इस्ट्रक्चर की बात करें तो यहाँ पर कुछ ऐसा इस्ट्रक्चर आपको देखने को मिलेगा एक यहाँ यहाँ यह गुलुकोज है अलफा डी गुलुकोज और इधर एक बीटा डी गुलुकोज यहाँ पर एक का कारबन नमबर फोर जुड़ेगा इसके कारबन नमबर वन से कैसे यहां से हाइडोजन निकलेगा कारबन की 4 नमबर से यहां से हाइडोजन इस कारबन काहां 1 नमबर से OH तो यहां से H2O बाहर निकल जाएगा इसको 1 नमबर इसको 2 नमबर मानेंगे तो यहां से यहां इस कारबन की 4 नमबर से हाइडोजन इस carbon के first number से OH निकलेगा तो देखिए इनके और इनके बीच bond बनेगा देखिए सब पुछ सेम है इस carbon का four number यहां oxygen यह bond बना है carbon के first number से बस इतना ही आपको करना है अब यह वाला bond जो इस carbon और इस carbon की बीच oxygen के दरब bond बना है इसे oxide bond कहते हैं और इस carbon और इस carbon के बीच जो bond बना है यह वाला जो pink कलर से है उसे glycotic bond कहते हैं इसमें दो परकार के bond पाए गए पिर अगर हम reaction करा दें CS3 CO के whole twice और O से और 8 mol ले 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 तो क्या बनेगा देख लेते हैं देखिए यहां पे CH जहां पे भी O H था वहां पे CO O CS3 जुड़ साएगा यहां CH यहां भी O H था तो यहां CO O CS3 CH फिर CO CS3 O CH यहां पे देखिए यहां CH यहां पे CH2 O CS3 CO साथ में रहेगा फिर यहां पे अगर कहा जाए फिर सेम ऐसे ही यहां पे CH यहां C CO O CS3 यहां CS3 CO O C यहां पे CH यहां कारबन से CO O CS3 यहां CO यहां CH यहां CH2 O CS3 और यहां पे क्या लगा हुआ है एक CO यह C O CH2 O CS3 CO जहां पे ओपर O H था वहां पे CO CS3 वह हो जाएगा यहां C O CS3 भी उसको लिख सकते हैं आप चाहिए ऐसे लिखे चाहिए ऐसे लिख सकते हैं यह structure आपका बनेगा अगर फिर इसका हम हाइड्रोलेसिस करा दें यह वाला bond break होगा इधर O H आएगा इधर oxygen है तो यहां CH हो जाएगा O H इधर भी इधर O H यूड़ जाएगा यह bond break होगा इधर H इधर O H इसके बाद कुछ structure अब क्या हो जाएगा यह bond break हो जाएगा तो यहां क्या हो जाएगा इस carbon पर यहां CH यहां O H और यहां C पर O H ऐसे यहां पर C O H और यहां पर C O H तो next step आप रहने देजी लिखने को अगर आप note बनाईएगा तो लिख सकते हैं वरना कोई बात नहीं है फिर हम देख लेते हैं अब यहां पर glycolytic bond और oxide bond में oxide bond पहले break होता है यहाल रखिएगा अगर फिर हमने फिसर structure को हम हावार्थ structure भी थोड़ा सा देख लेते हैं उपर वाले का इसी का तो क्या होगा यह one number है यह से वहाँ one था है यह one हो गई कुछ ऐसे structure बनेगा यह two number यह कुछ ऐसा structure बनेगा दो number ति क्या निकलता था O-H और one number ति क्या निकलता था hydrogen यहाँ से hydrogen तो यहाँ से H2 निकलेगा तो वही structure कुछ ऐसे आपको देखेगा जो यह वाली इस्ट्रक्चर बनी हुई थी आक्साइड और गलाइकोलेटिक बॉन वाली इस्ट्रक्चर यहाँ पर कुछ ऐसे बन के आ जाएगी हावार्थ के अनुसार और जो उपर वाली बनी थी यह वाली यह क्या थी? फिसर के अनुसार तो HER देखत है इन काये 6 通ड़ेटाये म उन्याई किया जाकुद होटा उसको अकसिडाइज किया जांटाय बर गलाइकोलेशन बिथ डाई मेथिल सेलफेट एंड एन इवेच फालोड बाई हार्डोलेसिस गिप्स मिक्चर 2,3,5,6 टेट्राओ मेथिल डी गुलोकोनिक एसिड एंड 2,3,4,6 टेट्राओ मेथिल बेटा डी गुलोकोज यह बनता है जब मेथाईलेसन करेंगे तो हम इसको जो उपर लिखा है उसको हम देखते हैं रियक्षन के द्वारा C12, H22, O11 का BR2 और H2O की उपस्थिती में आपसे डेशन हुआ तो यहाँ C11, H21, O10 इंटू COOH बन जाएगा मोनोकारबाउजलिक एसिड इसिव कहते हैं माल्टो बायोनिक एसिड OR इसको हम लिख सकते हैं C11, H13, O2 फिर बिरेकट में OH यहाँ 8 इंटू COOH लिखा जा सकता यह और यह सेम है इनकी रियक्षन कराएंगी NEOH और CH32 whole twice इंटू SO4 की उपस्थिती में तो इसकी यहाँ रियक्षन होगा इनका तो यह बनेगा C11, H13, O2 फिर OCH3 का 8 यहाँ से OH जो था निकल जाएगा तो यहाँ क्या OCH3, 8 इंटू COOH हो जाएगा इसका नाम है आक्टाओ मिथिल डी माल्टो बायोनिक एसिड फिर यहाँ पर इनकों दो परकार से यह बट जाएगे अगर हाइडो लिसिस करेंगे इसका तो क्या हो जाएगा यहाँ COOH, CHOCS3, OCS3, OH, OCS3, CH2, OCS3 यहाँ CHOH, CHOCS3, COCS3, CH, COCS3, CH2, OCS3 और यह आक्सिजन यहाँ पर ऐसे रिंग में लगा रहेगा इसका नाम था 2, 3, 5, 6, टेट्राओ मेथिल डी गुलुकोनिक एसिड इसका 2, 3, 4, 6, टेट्राओ मेथिल बीटा डी गुलुकोज यहाँ हाइडोजन है ठीक है उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है झाल में यहाँ है